हलो फ्रेंड वेलकम टू मैं चैनल आज की वीडियो में मैं दिखाऊंगी कि वेस्ट मेशिरमिन की अकोर्डिंग हमें कितने इलास्टिक यूज करना चाहिए क्योंकि काफी सारे लोगों की अंदर ये कॉनफिशन रहती है जब भी हम पजामा पैंड्स ट्राउसर्स कोई भी क के बाद आपको ये कॉनफिशन और नहीं रहेंगी चाहे वह एडल्स हो और सिनियर सिटिजेंज हो तो चले शुरू करते हैं पहले तो हम फ्रॉंट और बैक साइड की जो क्रॉच एरिया है वो दोनों को हम स्लाइक कर लेंगे फ्रॉंट पोर्शन के साथ हम बैल्ट यूज़ करेंगे और बैक पोर्शन में हम इलास्टिक लगाएंगे मगर इसके पहले हम देखेंगे फ्रॉंट की जो बैल्ट है हमें कितनी लेनी चाहिए सुचे यह है वेस्ट मेशिरमेंट 34 इंच मैं यह पैंटर लूज बना रही हूं क्योंकि मुझे घर में पहननी है तो 34 अगर वेस्ट है इसको हम दो देकर डिवाइट करेंगे तो आते हैं 17 इंच तो 17 इंच होंगे हमारे बैल्ट मगर हम देख लेंगे कि हमारे जो फैब्रिक है वो 17 इंच है कि नहीं फ्रॉंट साइड की फैब्रिक तो हम यहां पे जिलाई के लिए मार्जिन छोड़ेंगे और देख लेंगे 17 इंच कहाद आती है यहां अगती है मगर हमारे यहां पर फैब्रिक थोड़ा एक्स्टा है तो हम इस फैब्रिक को एड्जस्ट करेंगे वो कैसे करेंगे देखते हैं दिखे यहां पर एक से देड़ इंच तक एक्स्ट्रा फैब्रिक है यह जो एक्स्ट्रा फैब्रिक हमें मिले हैं यह हम क्रॉच एरिया से कम कर लेंगे तो 1.5 इंच को हमें इसे फोल्ड करेंगे और जो भी है उसको फैब्रिक के उपर रखके ऐसे हम मार्क कर लेंगे और इसके उपर से हम स्टीच दे देंगे तो यह 17 इंच में आ जाएंगे फ्रेंड मैं यहाँ पर एक चीज़ क्लियर कर दूँ अगर हम पैंड ट्राउजर और प्लाउजर को साथ साइड चीप यूज़ करना चाहते हैं तो यह फॉर्मूला तो बहुत ही जरूरी है otherwise you can skip this portion मैं इसलिए यह बोल रही हूँ क्योंकि अगर घर में पैरने के लिए चाहिए तो हम थोड़ी बहुत लूज तो रख सकते हैं अब देखिए क्रॉच एरिया में एड़िस्ट होने की बाद यह हमारे 17 इंच में आ गए हैं अब हम बेल्ड से लाइक करेंगे और बेल्ड कैसे बनाते इसका प्रिपरेशन जो है यह मेरे पहले और एक वीडियो में मैंने बता चुकिए तसलिए आप वो वीडियो देखकर समझ जाएंगे पैंट बनाने की ऊपर चितने भी वीडियो से इसके लिंक मैं डेस्किप्शन बॉक्स में देदूंगी तो देखिए फ्रेंड हमारे जो फ्रॉंट पाठे ओ बन के तयार है अब हम चलेंगे बैक पोश्चन की ओर अगर हमें फ्रॉंट और बैक साइड दोनों साइड में इलास्टिक चाहिए तो हम 28 इंच इलास्टिक लेंगे मगर सिर्फ बैक में चाहिए तो हम इस 28 इंच को फिर से 2 देकर डिवाइट करेंगे और 14 इंच आएँगे तो यह 14 इंच होंगे हमारे बैक इलास्टिक और इसके साथ हम एक इंच एक्स्टा मार्जिन लेंगे क्योंकि वो हमारे सलाई मार्जिन होंगे तो टोटल कितने होंगे 15 इंच फ्रेंड कभी-कभी elastic के qualities की उपर भी हमें calculation करने पड़ती है कोई elastic ऐसी होती है too tight if we pull it will not stretch as expected और कुछ elastic ऐसी होती है जो बहुती पतली होती है थोड़ी से pull करने से यह बहुत stress हो जाती है और इसी बज़े से कभी-कभी हमें waist measurements से कभी 6 inch और कभी 5 inch को minus करने पर सकती है यहाँ पर elastic सिलाई करने के लिए beginners के लिए मैंने एक बहुत useful trick समाल किया है यह देखें यह strip जो 5 inch width और long rectangle pieces मैंने पहले से यहस के साथ back side के साथ join करके रखे हैं क्योंकि कभी-कभी क्या होते है elastic डाल के सिलाई करना beginners के लिए बहुत ही मुश्किल है तो अगर हम loop पहले से बना लेंगे belt लगा लेंगे अंदर जो loop create होंगे उसके अंदर से elastic डालेंगे तो वो करने में बहुत ही आसान होती है क्योंकि elastic सिलाई करने टाइम खिच के सिलाई करनी पड़ती है अगर यह process follow करेंगे तो आपको पहले से खिचने की कोई जरुद नहीं पड़ेंगी जब elastic दूसरी साइट से ऐसे निकल आएंगे तो हम मेशिन से सिलाई देकर इसको सिक्यूर कर लेंगे ताकि यह बाहर निकलना जाए देखिए फ्रेंड मैंने elastic को मेशर करके नहीं डाली पहले तो हम elastic को लूप के अंदर डाली फिर हम मेशर करेंगे हमरे कितने है 14 इंच तो थोड़ी सी फाबरी को पूल करेंगे हटा देंगे और जो elastic के उसके उपर मार्क कर लेंगे मैं यहाँ पर 15 इंच में मार्क कर रहू क्योंकि 14 इंच हमारे exact elastic और 1 इंच फॉर मार्चिन फ्रेंड देखिए मैंने यहाँ पे और एक ट्रिक्स फॉलो की है front portion के belt और back portion के elastic one side मैंने जोइन कर ली है वो क्यों देखिए elastic घूमना जाए और position में बनी रहे इसके लिए बीच में से हमें और एक सिलाई देनी ज़रुरी होती है तो इसके लिए पीछे से pull करनी पड़ती है तो अगर पहले से हम ऐसे सिलाई कर लेंगे तो pull करने के लिए हमें support मिल जाती है यह देखिए ऐसे और याद रहे कि जब भी हम elastic सिलाई करें उसके पहले दो तीन बार इसको खीच ले ताकि जो भी fabric gathering है वो सबी जगे spread हो जाए और यह पर खत्म होती है हमारे elastic लगाना और बाकी का कम हम फिनिश कर लेंगे और यह होगे हमारे pan I hope after watching this video you will never make mistake whenever you are using elastic on your pan and thank you so much for watching see you soon in the next video bye bye so much for watching bye bye you